जय हिंद प्यारे छात्रों, आज की यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि आपकी बोर्ड परीक्षा निकट आ चुकी है और अगर आप बायोलॉजी का पेपर देने जाएंगे तो वहाँ पर आप सभी को कई सारे फिगर यानी चित्र बनाने पड़ेंगे। तो उसी क्रम में आज हम आप सभी के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट महत्वपूर्ण चित्र लेकर के आ चुके हैं, जो कि है डीएनए का चित्र, जो कि आपसे वहाँ पे पाँच नंबर का पूछा जाएगा। और आज की इस वीडियो में हम आप सभी को ट्रिक के माध्यम से इसे बनाना सिखा देंगे। नामांकित चित्र होने वाला है, तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं और आप बनाना सीख जाते हैं तो आप वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है प्यारे छात्रों, आपको ऐसे देखिए जिस प्रकार से मैं बना रहा हूँ ना, ऐसी आपको लाइनें बनानी है। क्या करना है, ऐसी लाइनें बनानी है। देखा आपने, इस प्रकार से आपको लाइनें बनानी है। फिर क्या करना है, इधर से क्या करना है आपको, इसी को ऐसे दोहरा देना है, क्योंकि आपको पता होगा कि जो डीएनए है प्यारे छात्रों वो कैसा होता है, वो द्विकुंडलित होता है। कैसा होता है, द्विकुंडलित होता है। तो आपको कुछ इस प्रकार से इसको दोहरा देना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको क्या करना है, इसको साइड से ऐसे ऐसे करके प्यारे छात्रों इसको मोटा कर लेना है। देखिए छात्रों, आपको इसी प्रकार से ऐसे मोटा कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने मार्कर से बनाया है, स्केच से, और आप वहाँ कॉपी में अपनी पेंसिल से बनाइएगा, ठीक है। अब इसको बनाने के बाद अब आप सभी को पता होगा प्यारे छात्रों कि जो आपका डीएनए होता है वो किन किन चीज़ों से मिलके बना होता है। तो डीएनए के अंदर क्या होते हैं प्यारे बच्चों, एडेनिन, ध्यान से देखिए, एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थाइमिन। ये देखिए, ए से क्या हो गया, एडेनिन, जी से ग्वानिन, सी से साइटोसिन और टी से थाइमिन। ये चार क्षारक होते हैं। कितने क्षारक होते हैं डीएनए के अंदर? ये चार क्षारक होते हैं, इनको नाइट्रोजन क्षार कहते हैं, ठीक है। तो इन्हीं से मिलकर ये बना होता है। तो अब आपको क्या करना है, जो आपने ऐसी संरचना ये द्विकुंडलित बनाई है ना, ऐसे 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 करके, इसी के अंदर आपको क्या करना है, इनको जोड़ देना है। देखिए, आपको जोड़ा किसका किसका बनाना है, ए और टी के बीच में डबल बॉन्ड होता है, ठीक है, आपको याद रखना है। और प्यारे छात्रों, सी और जी के बीच में कौन सा बॉन्ड होता है, ट्रिपल बॉन्ड, यानी एडेनिन और थायमीन डबल बॉन्ड से जुड़े होते हैं और साइटोसिन और ग्वानिन ट्रिपल बॉन्ड से जुड़े होते हैं। तो आपको सिंपली यहाँ पे क्या करना है, देखिए एडेनिन को डबल बॉन्ड से ऐसे थायमीन से जोड़ देना है, देखा आपने। फिर आपको क्या करना है, अब आप थायमीन को भी डबल बांड से एडेनिन को जोड़ सकते हैं। भाई आपने जैसे या तो आप इसको ए डबल बांड टी जोड़ दीजिए या आप टी डबल बांड ए जोड़ दीजिए, इतना आप समझ गए। और इसी को यहाँ पे जैसे आप सी ट्रिपल बांड जी जोड़ दीजिए या जी ट्रिपल बांड सी जोड़ दीजिए। देखिए ये आपके पेपर में आना एकदम तय है, तो इसको आप ज़रूर से तैयार कर लीजिएगा। और बहुत ही आसान ट्रिक से आपसे को बता रहा हूँ। तो देखिए सी ट्रिपल बांड जी, और इसी प्रकार से आपको सब में जोड़ना है, ठीक। देखिए जी ट्रिपल बांड सी, यहाँ पे देखिए ए डबल बांड टी। और प्यारे छात्रों एकदम अच्छा स्वच्छ चित्र आपको वहाँ पे बनाना रहता है, वहाँ पे निर्देश में दिया रहता है। जितना ही अच्छा चित्र आप बनाएंगे उतने ही बढ़िया नंबर मिलेंगे। कुछ लोग क्या बताते हैं कि ये कला का पेपर नहीं है, यहाँ पे चाहे जैसा चित्र बना दो काम चल जाएगा, पर ऐसा होता नहीं है। यहाँ पर भी आपको एकदम जैसे आप चित्रकला में वहाँ बनाते थे उसी प्रकार से आपको बनाना होता है, ठीक है। तो आपको बस ऐसे ही प्यारे छात्रों जोड़ते चले जाना है। मैंने क्या बताया, एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थायमीन, ये चार क्षारक होते हैं। तो आपको पता है कि एडेनिन जो है वो डबल बांड से थायमीन से जुड़ा होता है और जो साइटोसिन है वो ट्रिपल बांड से ग्वानिन से जुड़ा होता है। तो आप ए डबल बांड टी जोड़िए, चाहे टी डबल बांड ए जोड़िए, ऐसे आपको बदल बदल के इसके अंदर जोड़ना है। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, टी डबल बांड ए जोड़ देंगे, ठीक। अब क्या करेंगे, सी ट्रिपल बांड जी जोड़ देंगे, देखा आपने। फिर हम क्या करेंगे, ए डबल बांड टी जोड़ देंगे। ऐसे ये क्षारक इसके अंदर रहते हैं, ठीक है। फिर क्या करेंगे, टी डबल बांड ए जोड़ देंगे, यहाँ पे सी ट्रिपल बांड जी जोड़ देंगे। देखिए एकदम स्वच्छ चित्र, जैसा कि मैं आपसे को बना के दिखा रहा हूँ। देखिए थोड़ा सा ब्लर हो गया है, कोई बात नहीं। देखिए जिस प्रकार मैं आपसे को बना के दिखा रहा हूँ ना बच्चों, इसी प्रकार से आपको बनाना है, ठीक है। फिर देखिए ए डबल बांड टी, फिर देखिए टी डबल बांड ए, बिल्कुल ऐसा ही आपको एकदम क्लियर सा वहाँ पे दिखाना है। सी ट्रिपल बांड जी और यहाँ पे आप जी ट्रिपल बांड सी, इस प्रकार से आपको क्या करना है प्यारे छात्रों, डीएनए का चित्र बनाना है, ठीक। तो अब तो ये डीएनए का चित्र बन गया, अब बारी है इसके नाम लिखने की। तो जो ये पहली वाली श्रृंखला होती है प्यारे बच्चों, ये फाइव सी से शुरू होती है। कहाँ से शुरू होती है? फाइव सी से। ये सब आपको याद रखना है। और ख़त्म कहाँ पे होती है, तो ये वाली श्रृंखला कहाँ गई है, ये देखिए आई है यहाँ पे, तो ये थ्री सी पे ख़त्म होती है। फाइव सी से शुरू होती है और थ्री सी पे ख़त्म होती है। वैसे ही क्या होता है बच्चों, ये वाली जो इधर वाली श्रृंखला ये थ्री सी से ख़त्म होती है और फाइव सी पे खत-, ख़त्म होती है। जैसे जो फाइव सी पे शुरू होगी वो थ्री सी पे ख़त्म होगी, और जो थ्री सी पे शुरू होगी वो फाइव सी पे ख़त्म होगी। इस प्रकार से इसमें क्या होता है, तिकड़म जाल होता है। तो इतना आप समझ गए। आप देखिए अब आपको इसमें दो चार चीज़ें करनी रहती हैं। वो क्या है, ये वाली श्रृंखला और ये वाली श्रृंखला के बीच की जो दूरी होती है बच्चों वो होती है बीस एंगस्ट्राम। कितनी होती है, बीस एंगस्ट्राम। ये वाली कुंडली और ये वाली कुंडली के बीच की दूरी कितनी होती है, बीस एंगस्ट्राम। ये आपसी को याद रखना है। फिर आपको क्या याद रखना है, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की दूरी, कहाँ तक की, यहाँ तक की दूरी जो होती है वो होती है प्यारे बच्चों चौंतीस एंगस्ट्राम। कितनी होती है, चौंतीस एंगस्ट्राम, आपको याद रहेगा। और ये जो दो सिराएं हैं इनके बीच की जो दूरी होती है वो होती है तीन पॉइंट चार एंगस्ट्राम। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक। और आप यहाँ पे एक चीज़ और जान लीजिए, ये जो आपका डीएनए होता है ये किन किन चीज़ों से मिलकर के बना होता है बच्चों, ठीक है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये क्या होता है, ये फास्फेट प्लस शुगर और प्लस नाइट्रोजन बेस यानी क्षार, तो इन तीन चीज़ों से मिलकर के ये बना होता है। तो एक बार आप फिर से समझ लीजिए, पूरा कॉन्सेप्ट आपको मैं समझा दूं कि जो ये डीएनए होता है ये आपको सबसे पहले याद रखना है कि फास्फेट से और शुगर से और नाइट्रोजन क्षार से मिलके बना होता है। इसको मैं हिंदी में भी लिख देता हूँ, देखिए फास्फेट, फास्फेट, ठीक, प्लस शर्करा, शर्करा, शर्करा प्लस नाइट्रोजन क्षार। देखिए ये जो डीएनए है वो फास्फेट प्लस शर्करा प्लस नाइट्रोजन क्षार तीन चीज़ों से मिलकर के बना होता है, ठीक है। और इसको बनाने का ट्रिक क्या है, पहले आप ऐसे सांप की तरह ऐसे ऐसे बना दीजिए, फिर उसी को ऐसे दोहरा दीजिए, तो इस तरीके से डीएनए बन जाएगा। और मैंने क्या बताया कि डीएनए के अंदर कौन कौन से क्षार होते हैं। यहाँ पे चूंकि जो डीएनए है वो नाइट्रोजन क्षार से मिलकर के ही तो बना है, तो इसके अंदर देखिए एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थाइमिन नामक क्षार होते हैं। तो जो एडेनिन और थाइमिन होते हैं ये डबल बांड से जुड़े होते हैं, और जो साइटोसिन और ग्वानिन है ये ट्रिपल बांड से जुड़े होते हैं। तो आप ए डबल बांड टी लिखिए चाहे टी डबल बांड ए लिखिए, यहाँ पे सी ट्रिपल बांड जी लिखिए चाहे जी ट्रिपल बांड सी लिखिए, बात एक ही है। तो इस प्रकार से आप यहाँ इसके अंदर ऐसे ही इसको जोड़ देंगे और आपका चित्र बन करके तैयार हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ बच्चों कि आप सभी को डीएनए का ये चित्र समझ में आया होगा। और हाँ, पेपर में कभी-कभी आपसे कहता है एग्जामिनर, क्या कहता है देखिए, वाटसन, वाटसन एंड Crick, C R I C K, Watson और क्रिक के डीएनए मॉडल को बनाइए। क्या कहता है? वाटसन और क्रिक के डीएनए मॉडल को बनाइए, तो आपको यही बना देना है, ठीक है। ऐसे मोटा मोटा कर देना, थ्री डी नुमा लगना चाहिए और आपको यही चीज़ बना देनी है। ये इन दोनों के बीच की दूरी होती है बीस एंगस्ट्राम, यहाँ से यहाँ तक की दूरी चौंतीस एंगस्ट्राम, और एक की अगर बीच की दूरी की बात करें तो तीन पॉइंट चार एंगस्ट्राम होती है। तो ये सब आपको वहाँ पे बता देना है और आपको अच्छे खासे अंक मिल जाएंगे, यानी आपके पाँच नंबर पक्के हो जाएंगे और इसी के बेसिस पे आपको वहाँ पे लिख देना है, ठीक है। तो बच्चों इसी के साथ आप सभी से लेते हैं विदा, जल्दी मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपने Howdy Sanjeev sir educational को अपना प्यार और सपोर्ट देते रहिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिए। अगर पुराने व्यूअर हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको और किस चीज़ पर वीडियो चाहिए, और अगर नए व्यूअर हैं तब भी आप कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें, ठीक है। तो जल्द ही मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, have a nice day ahead और keep watching and enjoying the videos, be practicing the themes.